इस रक्षा बंधन अगर आप 500 वाली मिठाई केवल 50 रुपए में बना करके तयार पर कर पाएंगे तो बाहर से क्यों ही खरीदेंगे तो आईए आज हम जानते हैं केवल चावल से मिठाई बनाने की रेस्पी जो कि हम कलाकंद बनाने वाले हैं बहुत ही जादा स्वाधिश रेस्पी बनेगी ये और बहुत ही जादा टेस्टी मिठाई बन करके तयार होगी वो भी देसी घी वाली केवल 50 रुपए में तो आई ये रेस्पी को जानते हैं तो यहां पर हमने कटोरी में चावल लिया था आपने देखा कितना लिया था और चावल को कौटन की कपड़े में अच्छी तरीके से पोछ लेना है तो हमने पुलाव वाला चावल लिया है आप अधर चावल कोई भी ले सकते हो इसमें कोई दिकत नहीं रेकिन हमारे पास तो हमने इसी का बनाया है तो ये देखिए हमने चावल को अच्छी तरीके से साफ कर लिया है फिर इसके बाद इसमें कड़ाई रखेंगे और कड़ाई में डालेंगे देशी घी तो देशी घी करीब हम अगर चमच से ना पें तो हम चार चमच देसी की बड़े चमच से डाल रहे हैं जो कीचन में चमच आपके यूज होता है बड़े सा इसका बस उसी से और यह थोड़ा देसी की जमी हुई है इस वज़े से आपको समझ में नहीं आ रहा है तो इसलिए हमने आपको चमच के और कितना रोष्ट करना है वो आप वीडियो में देख पाओगे तो प्लीज इसके लिए वीडियो में बने रहीएगा वीडियो को भी ना स्किप किये पूरा जरूर देखिएगा ताकि सारे स्टेप्स आपको मालूम चल सके तो यह देखिए चावल अच्छी तरीके से रोष्ट हो गया है हमारा और इससे चावल रोष्ट करने से क्या होता है कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और सुन्धा सुन्धा इसमें टेस्ट आएगा मिठाई में और बहुत ही ज़्यादा स्वाधिश्ट मिठाई बनेगी और एकदम कलाकंद की तरह आप इस मिठाई को बना पाओगे तो ये देखिए चावल को हमने निकाल लिया है कढ़ाई से बाहर कर लिया है अब इसे रख देंगे 10-15 मिनट के लिए पंखे के नीचे ठंडा होने के लिए 10-15 मिनट बाद ये देखिए चावल को अब हम हास से छूपा रहे हैं तो हमारा चावल अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है तो अब इसे ग्रेंडिंग जार में ट्रांसफर कर लेंगे तो इसको ट्रांसफर कर लेंगे और ट्रांसफर करने के बाद आपको जो ये प्लेट में जिस प्लेट में चावल है उस प्लेट को आपको बिल्कुल अलग नहीं करना है इसको रखना है अभी यूज में आएगी क्यूपी काफी सारा उसमें घी लगा हुआ है फिर इसके पर जब चावल ग्रेंडिंग जार में आड़ कर लीजे तो काजू आड़ कर लीजे जितने आपके पास हो तो मैंने 5-7 काजू डाले है इसमें और फिर इसको अच्छे से दरदरा फाइन पाउडर बना लिया है दरदरा सा इसी तरीके से आपको इसका पाउडर बनाना है ताकि दरदरा ही बनाना है क्योंकि अगर दरदरा नहीं बनाएंगे तो आपका कलकंत अच्छा नहीं बनेगा इसलिए आप दरदरा सा इसका पाउडर बना लिजे मिक्सी को रोक रोक के चलाईएगा ताकि पाउडर हमारा अच्छे से तयार हो जाए फिर उसके बाद एक कढ़ाई लेंगे कढ़ाई में जितना चावल लिया था उतनी ही चीनी लेंगे और चीनी लेने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए केरिमल करेंगे चीनी को तो चीनी को अच्छे से केरिमल करना है हमें तो इसको चलाते रहेंगे और चलाने से क्या होगा कि अच्छे से गल जाएगी फिर उसके बाद जब बीना पानी के चीनी हम पकाते हैं तो उसमें कलर आ जाता है एकदम नैचुरल करल तो को ऐसा कलर आ गया है और फिर उसके बाद आपको इसमें दूद एड़ कर देना है जब आपको लगी कलर इसमें अच्छा आ गया है और दूद एक गलास एड़ करने क के बाद इसको अच्छी तरीके से चलाना है और चलाते हुए इसको पका लेना है तो मीडियम फ्लेम पे सारा प्रोसेस होना है इस दिश्काप ध्यान दीजेगा तो आप देख पा रहे हो फिर जब यह अच्छे से चीनी सारी इसमें गल जाए जो अपने करीमल करी हुई थी तो इसमें आपको पाउडर एड़ कर देना है जो आपने चावल का फाइन पाउडर बनाके रखा था उसे आड़ करना है और उसे आड़ करने के बाद इसको बरसे चलाते हुए आपको पका लेना है ताकि तोट देख रहे हो किस तरीके से मैं चला रही हैं जो थोड़ा बहुत लंशाब लंशा बीगे हाँए अभी देखिया होएंग भी तो कने द्वस्ट अब को चला लेना है कर दिए देरे कर के अपने आप गड़ा होने लगे करकल् vídeo होने लगेगा तो आपको जब तक चलाते हुए भूना है प्नलग नहीं तो आप देख रहे-चैन्ट-धी जिसमें चावल था उसी प्रिट में हमें इसे जमा देना हैं क्योंकि इसमें पहले से घी लगी हुई है तो अधर प्लेट में घी लगाने surprised मतलब नहीं है इसी प्लेट में हम गी जो लगी हुई प्लेट में उसी में हम इसको जमा देखे इसको अच्छी तरीके से प्रश करते हुए बराबर कर लीजिए आप चाहे तो गोल शेप में मिठाई को बनाईए आप चाहे तो चाकोल शेप में तो यहां पर यहां पर आप देख रहे हो कि हम इसको चाकोल शेप में बना रहे हैं तो यह देखिए बेटा हम अभी क्हिला देंगे बन जानों तो खिला देंगे तो यह देखिए हमने इसको एक चाकोश और शेव दे दिया है अब इसके बाद आपको क्या करना है कि इसको थोड़ा साइड कर देना है और एक काजू एक बदाम इसमें से आपको कद्दुकस कर लेना है ताकि इसका एक दरदरा सा पाउडर बन जाए आप चाहे तो मिक्सर में भी पीछ सकते हैं लेकिन हमें ज्यादा की जरूरत नहीं थी इसलिए हमने कद्दुकस कर लिया है आप देख पारें कितना सा पाउडर हमारे पास दरदरा सबन के तयार है अब इसे हमें सारे कल किसे सेट कर देना है ताकि हम कटिंग करें तो बहुत अच्छे से कटिंग हो पाएं अब क्या करना है आपको इसको करीब फ्रीज में आधेगांटे से एक घंटे के लिए स्सेटोर करके रख देना है ताकि यह मिठाई अच्छे से ठंडी हो जाए कटने योग without हैं कि योगा कि अखनी के बाद मैं इसको कटिंग और रख्षा बनाёक पर बना करके अ कि इस तरह औरबưक के लिए प्लीज हमारी वीडीयो को फॉलो करें लाइक करें सब्सक्राइब करें चैनल को और जदा से ज्यादा करने की कोसिस करें ताकी हमारी वीडियो सर्ल लोगों को को पहुच सके और हमारी ऐसे ही हमारे साथ बने रही दो तो तो यह देखिए मैं मिठाई को आपको तोड़कर भी थोड़ा सा दिखा रही हूँ एकदम कलाकंद हमारी बहुत अच्छे से बन करके तयार है एकदम सॉफ्ट कलाकंद तो बताईए आज की रेस्पी आपको कैसी लगी प्लिस कमेंड बॉक्स में जरूर बताईए कर ऐसी पस कोच सके और सभी लोग 500 अली मिठाई 50 में बना सके क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जो की मिठाई बजार से खरीदना नहीं अफ़र्ड कर पाते हैं तो वह घर पे ही बना करके अच्छी से अच्छी मिठाई अपने भाईयों के लिए ले जा सके हमारी रेस्पी कैसी लगी प्लीज जरूर से बताईए कि चलिए अब हम मिलते हैं ऐसी ही एक नई रेस्पी साथ नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थैंक्यू थैंक्स वर वाचिंग माई वीडियो